खबर जो निश्पक्ष है, खबर जो निडर है, खबर जो उठाती है आपकी आवाज, खबर सेवन सी, खबर जो सच है खबर को भाबते हुए, आप लगे हुए हैं, और आप लोग धन्यवाद के पातर हैं, मैं आप लोग कोटी-कोटी आभारी हूँ और कुरोना एक बहुत बड़ी महामारी है, जो पूरे वर्ड में फैल चुकी है, पूरे विश्व में फैल चुकी है फिर भी भारत में नियंतर्ण की स्थिति है, और मानी परदानमंत्री जी ने, और मानी मुख्यमंत्री जी ने लॉगडाउन किया है तो ये लॉगडाउन इसलिए किया गया है, कि आप लोग घरों में रहेंगे, तो जो चीज है किसी को लक्षण आता है कोरोना का तो उसका इलाज तत्काल किया जाएगा और वो उसके घर के अंदर तक ही फैल सकता है और घर के परिवार तक ही सिमित रहेगा रोड पर नहीं आएगा हम लोगों के देखिए बैरियर लगाया गया है जनपत को पूरी तरीके से लॉक कर दिया गया है हमारे चार जगए बैरियर लगाया है यहां लगा हुआ है यहां लगता है और थारे के सामने भी हम सुरक्षा है तो बैरियर लगा दिये हैं गाडियों को पास कराते समय गाडियों की सारी चीजों की बिल्कुल जाज की जा रही है एक एक डाकुमेंट देखे जा रहा है यदि कोई मेडिकल इफेक्टेड है किसी को दिक्कत है स्वास्त संबंदी तो उसे रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि आप घर से ही 108 पे फोन कर ले और बहुत आवस्यक है यदि बहुत ही गंभीर मामला है तो उनको जाने भी दिया जा रहा है मेडिकल इस्टोर की दुकाने खुली रह रही है और उनसे भी लगातार कहा जा रहा है कि अपने दुकान पर अनाबस्यक भीरना लगाए और चूने से गोला बना लें सरकिल बनाने और दूर-दूर सोसल डिस्टेंस मेंटेन करें एक-एक मीटर की दूरी पर रखें इस समय हम लोग के पास एक और जिम्यदारी आई है कि जो लोग बाहर से आ रहा है अन्ने जनपत से आ रहा है अन्ने किसी प्रांते से आ रहा है उनको हम लोग उसी गाहों के प्राथ्निक भी दाले जूनियर हाई स्कूल वह पंचायत भवन में रोकने की विवस्था की जा रही है इसके साथ आप लोग भी लगे हुए ग्राम परदान भी लगे हुए समाजिक कारेकरता भी लगे हुए हम लोग भी लगे हुए है और वहीं पे उनको 14 दिन के लिए क्वारेंटाइन किया जा रहा है वहीं तो क्वारेंटाइन किया जा रहा है खबर से उसी से अजी केमरा मैन नारद